अपनी एक्टिवा को कौन नहीं इलेक्ट्रिक बनाना चाहता, लेकिन आपको इसके कई पार्ट्स रिमूव करने पड़ते हैं, उसके बाद ही इसे प्योर इलेक्ट्रिक में आप कन्वर्ट कर पाते हैं। लेकिन ये किट जो मैं आपको बता रहा हूँ और इसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो डाला है, इसमें आपको कोई भी एक्टिवा का एग्जिस्टिंग कंपोनेंट हटाने की ज़रूरत नहीं है। ये पेट्रोल पे भी चलेगी, साथ ही इलेक्ट्रिक पे भी चलेगी। इस किट की खासियत यही है। पहले ये किट एक्टिवा के लिए जारी होगी, इसके बाद में सुजुकी एक्सेस और जुपिटर के लिए भी जारी होगी। दोस्तों, जो भी पेटेंट्स हैं इनके पार्ट्स के, वो अच्छी तरीके से लिए गए हैं और पूरी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हैं। और क्योंकि इस गाड़ी की किट को इंस्टॉल करने के लिए आपको गाड़ी में कोई भी चेंजेस नहीं करने पड़ते, इसलिए आरटी और इंश्योरेंस में कोई दिक्कत नहीं होती। साथ ही ये किट आपको लगभग एक साल की वारंटी, साथ ही फ्री सर्विस जो छः महीने तक आपको रिक्वायर्ड होगी उसके साथ आएगी। ये किट स्वैपेबल बैटरी के साथ आती है। आप जब चाहे निकाल के ले जाइए, चार्ज कीजिए और वापस ला के लगा दीजिए। साथ ही इस किट के दो वर्जन आएंगे, एक स्टैंडर्ड होगा और एक एडवांस लेवल का होगा, जिसमें आपको सारे तमाम फीचर्स मिलेंगे जो एक इंटेलिजेंट इलेक्ट्रिक बाइक में आपको मिलते हैं। तो दोस्तों, मार्लिन की जो किट होगी उसमें चार मोड होंगे जिसमें आप अपनी गाड़ी को चला सकते हैं। पहला मोड होगा प्योर इलेक्ट्रिक मोड, जिसमें सिर्फ बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल चलती हैं, वैसे ही गाड़ी चलेगी। इसके बाद होगा पेट्रोल मोड, जिसमें प्योर पेट्रोल पे चलेगी और इलेक्ट्रिक मोड से कोई लेना देना नहीं होगा। इसके बाद डुअल मोड पे भी आप गाड़ी चला सकते हैं, जिसमें थोड़ा पेट्रोल और थोड़ी इलेक्ट्रिसिटी दोनों यूज़ होगी। और चौथा मोड होगा इंजन का असिस्ट मोड, जिसमें आपको इंजन थोड़ा पावर जनरेट करेगा और थोड़ा पावर उसे इलेक्ट्रिसिटी मोड से भी मिलेगा। पहले आप प्योर इलेक्ट्रिक मोड को देखिए और उसके बाद में पेट्रोल मोड को देखिए। सामने लगी हुई टच स्क्रीन से ही आप मोड को चेंज कर पाएंगे, जैसे कि प्योर इलेक्ट्रिक, पेट्रोल मोड या डुअल मोड या इंजन असिस्ट मोड। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इनकी क्या स्पेसिफिकेशंस होंगी किट की और क्या-क्या मोटर की पावर होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इनकी मोटर जो होगी पीक पावर जनरेट करने में 5.5 किलोवाट तक पहुंच पाएगी और वहीं इनकी बैटरी की केमिस्ट्री होगी लिथियम मैग्नीज कोबाल्ट वाली, यानी कि एनएमसी केमिस्ट्री। साथ ही स्पीड के बारे में बात करें तो ये गाड़ी लगभग 60 से 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक पहुंच पाएगी। और एक्सेलरेशन की माने तो 0 से 60 तक की रफ्तार ये 8 सेकंड में हासिल कर पाएगी। इसकी बैटरी डिटैचेबल या स्वैपेबल होगी और इसे ले जाके आप कहीं भी चार्ज कर सकते हैं। साथ ही बैटरी के पास उसकी fast charging कैपेबिलिटीज़ भी होंगी। फास्ट चार्ज करने में ये लगभग 1 से 2 घंटे का टाइम लेगी, वहीं स्लो चार्जिंग में ये 4 से 5 घंटे का टाइम लेगी। इसके साथ एक मोबाइल ऐप भी आएगी जिसमें आप सारी चीज़ें देख सकते हैं। चलिए इस किट की थोड़ी मोटर स्पेसिफिकेशन की भी बात कर लेते हैं। परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोनस मोटर होगी ये 5.5 किलोवाट का पीक पावर जनरेट करेगी और 3 किलोवाट नॉमिनल पावर पे चलेगी और 7500 आरपीएम तक ये मोटर पहुंच सकती है, जिसके तहत ये पहले ही 7.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क उत्पन्न कर सकती है।
इसकी मोटर जो है वाटर कूल्ड होगी कि एयर कूल्ड होगी, ये प्रोडक्शन मॉडल पर डिपेंड करेगा। साथ ही इसकी मोटर को एक्टिवा के गियरबॉक्स से कनेक्ट किया गया है, जिससे इसको इंक्रीज टॉर्क मिल सके। साथ ही इस किट के जो एडवांस वर्जन होगा उसमें तमाम आपको इंटेलिजेंट फीचर्स देखने को मिलेंगे जो किसी भी इलेक्ट्रिक गाड़ी में आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें दो किट्स आएंगी जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं। लेकिन आप इस बात को ध्यान दीजिए कि इसमें दो किट्स में आपको क्या क्या फंक्शंस मिलने वाले हैं। पहले तो अगर आप स्टैंडर्ड किट की बात करें तो आपको जो टच स्क्रीन फैसिलिटी है वो सिर्फ स्टैंडर्ड किट में नहीं, एडवांस किट में मिलेगी। दूसरी बात है टेलीमेट्रिक डिवाइस, यानी कि जो भी डेटा होगा वो भी एडवांस किट में ही आप देख पाएंगे। व्हीकल की कंट्रोल यूनिट एडवांस और बेसिक लेवल में थोड़ा फ़र्क होगा, क्योंकि स्टैंडर्ड किट में अपने लेवल के फंक्शंस होंगे और एडवांस लेवल में अपने लेवल के फंक्शन होंगे। स्मार्ट फीचर्स की बात करें तो ज़्यादातर स्मार्ट फीचर आपको एडवांस किट में ही मिलेंगे। ऑनबोर्ड कंप्यूटर जो होगा स्टैंडर्ड किट में बेसिक होगा, एडवांस किट में और ज़्यादा एडवांस होगा। ऐप का भी जो सपोर्ट है बेसिक लेवल पे आपको स्टैंडर्ड किट में मिलेगा, लेकिन एडवांस टेलीमेट्री डेटा जो होगा आपकी बैटरी का या जो भी होगा वो आप देख पाएंगे एडवांस किट पे ही। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग का सपोर्ट भी मिलने वाला है आपको एडवांस किट में। गूगल का नेविगेशन, वाईफाई, ब्लूटूथ और इंटरनेट, ये चीज़ें आपको सिर्फ एडवांस किट में मिलेंगी। दोस्तों अब इस किट की ज़रा प्राइसिंग पे एक नज़र डालते हैं। ये दो फॉर्म में आएगी, एक स्टैंडर्ड किट होगी, एक एडवांस किट होगी। एडवांस किट में अगर आप सबसे पहले चीज़ों को देखें तो सबसे ज़्यादा फंक्शंस आपको उसी में मिलेंगे। साथ ही इसकी बैटरी समेत जो कीमत होगी वो बयालीस हज़ार रुपये है, लेकिन इसमें जीएसटी को इंक्लूड नहीं किया गया है। वहीं स्टैंडर्ड किट की बात करें तो चौंतीस हज़ार रुपये में वो किट मिलेगी आपको, जिसमें आपको बैटरी भी मिलेगी और सब कुछ एक टाइम पर ही आपको पे करना होगा। वहीं अगर EMI ऑप्शंस की बात करें तो आपको अठारह सौ पचास रुपये चौबीस महीने तक देने होंगे, जिसके तहत आपको साठ रुपये पर दिन का हिसाब पड़ेगा। और अगर आप स्वैपेबल बैटरी किराए पे लेना चाहते हैं तो आपको किट के लिए सिर्फ बाईस हज़ार रुपये देने होंगे। इसके बाद आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट पाँच हज़ार रुपये का डिपॉजिट करना पड़ेगा, आठ सौ पचास रुपये हर महीने रेंट के देने पड़ेंगे और उसके बाद में पैंतीस रुपये का हर बार चार्ज लगेगा जब आप बैटरी को स्वैप करेंगे। लेकिन अगर आप किट और बैटरी दोनों को किराए पे लेना चाहते हैं तो अभी आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि इनकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से डिस्कशन चल रहा है इस बात को लेके कि इस चीज़ को कैसे मार्केट में लाया जाए। दोस्तों अगर आपके पास Honda Activa है तो उसे सेल करने की ज़रूरत नहीं है इलेक्ट्रिक गाड़ी खरीदने के लिए। जैसे ही ये किट मार्केट में आएगी मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा। उसके बाद आप अपनी गाड़ी में ये किट फिट करा सकते हैं, जिसके बाद आपकी गाड़ी हाइब्रिड हो जाएगी और जिसके बाद आप चाहे पेट्रोल पे चलाइए चाहे इलेक्ट्रिक पे चलाइए। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो कृपया हमें सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। जय हिंद ईवी लवर्स।